गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आइए सोलरपीडिया के एक और एपिसोड में आपको लेके चलता हूं। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको solar panels के बारे में कुछ बताऊंगा। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें की होंगी solar panels के बारे में और बहुत सारे solar panels मार्केट में अवेलेबल भी हैं। मैं आपको सीक्वेंस वाइज बहुत कम शब्दों में और बहुत सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा कि solar panel है क्या, हमारी ज़िंदगी ज़िंदगी में उनका रोल क्या है और सो कंप्लीट सोलर सिस्टम में solar panel की उपयोगिता क्या है और उस उपयोगिता को कैसे बढ़ाया जा सकता है। अब अगर मैं solar panel की बात करूं तो solar panel एक सिलिका की प्लेट है, सिलिकॉन की प्लेट है, जिसको हम ग्लास से कवर करके एल्यूमिनियम फ्रेम के थ्रू एक पैनल की शक्ल देते हैं। अब अगर मैं सिलिका की बात करूं तो ये सिलिका आता कहां से है? सिलिका हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं ज़मीन से, जिसके बड़े-बड़े पहाड़ अवेलेबल हैं, बाहर भी हैं, इंडिया में भी हैं। तो ये जो सिलिकॉन, सिलिका से सिलिकॉन वेफर्स बनते हैं और सिलिकॉन वेफर्स से हम solar panels को मैन्युफैक्चर करते हैं। अब solar panels दो तरह के होते हैं, एक polycrystalline है, एक monocrystalline है। आप लोगों ने भी मार्केट में सुना होगा कि आपको पॉली चाहिए या मोनो चाहिए, तो इन दोनों का फर्क क्या है और इन दोनों में से क्या सेलेक्ट करना चाहिए ताकि आपको प्रॉपर जनरेशन मिल पाए। Polycrystalline panels जो हैं वो मल्टीपल सिलिकॉन क्रिस्टल से बनाए हुए पैनल्स को बोला जाता है। लाइक अलग अलग पहाड़ों से सिलिकॉन क्रिस्टल्स निकाले गए, सिलिकॉन क्रिस्टल्स को उसके बाद प्रोसेस करके जब हम इसको मल्टीपल सिलिकॉन क्रिस्टल्स को एक जगह यूज करते हैं तब हम इसको polycrystalline बोलते हैं। इसके सेल्स ब्लू कलर के होते हैं। आपको अगर डिफ्रेंशिएट करना है तो ये ब्लू सेल्स के नाम पे भी, नाम से भी जाना जाता है। अगर मैं monocrystalline की बात करूं तो एक ही सिलिकॉन क्रिस्टल से बनाए हुए solar panels को monocrystalline बोलते हैं और ये ब्लैक कलर के सेल्स होते हैं। ये तो हो गया difference between polycrystalline and monocrystalline. अब यहां बहुत कम स्कीमेटिक डायग्राम में अगर मैं इसको समझाने की कोशिश करूं कि जो solar energy है वो ट्रांसमिट कैसे होती है और ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कैसे होती है। सूरज की किरणें सोलर प्लेट के ऊपर पड़ती है तो वो से, इलेक्ट्रॉन्स को एक्टिवेट करती हैं, जो सिलिकॉन, सिलिकॉन वेफर्स के इलेक्ट्रॉन्स को एक्टिवेट करती हैं। वो जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन्स एक्टिवेट होते हैं उससे एक इलेक्ट्रिक चार्ज पैदा होता है और वो जो इलेक्ट्रिक चार्ज है वो डीसी करंट के रूप में फ्लो करता है थ्रू चार्ज कंट्रोलर।
अब डीसी करंट घर में यूज नहीं होता, तो इस डीसी करंट को एसी करंट में की कन्वर्जन भी चाहिए। इसीलिए जब डीसी करंट चार्ज कंट्रोलर के थ्रू फ्लो करता है, हम एक इन्वर्टर के जरिए उसको डीसी करंट को एसी करंट में कन्वर्ट करते हैं। जैसे ही इन्वर्टर से आगे निकलता है तो वो एसी करंट जो है वो घरों में यूज हो सकता है, वो इंडस्ट्रीज में यूज हो सकता है, हॉस्पिटल्स में यूज हो सकता है, जहां जहां सोलर सिस्टम लगे हुए हैं आप उसको अपने डोमेस्टिक यूज में, इंडस्ट्रियल यूज में, कमर्शियल यूज में ला सकते हो। सोलर एप्लीकेशंस बहुत सारे तरीकों से आप जान सकते हो। डोमेस्टिक यूज में भी सोलर एप्लीकेशन सिस्टम्स हैं, उसके बाद सोलर फार्म्स हैं बड़े-बड़े। आपने देखा होगा बहुत खाली ज़मीन में बहुत सारे solar panels लगे हैं। ये सारे solar panels इसलिए लगाए जाते हैं कि बहुत सारी एनर्जी को इकट्ठा कर पाएं और वो सारी एनर्जी हम सरकार को ग्रिड में सप्लाई दे दें, ताकि green energy के रूप में वो, वो जो इलेक्ट्रिक ग्रिड की जो एनर्जी है वो हम तक पहुंचे या हमारे साधारण आदमियों के पास पहुंचे। ये सोलर सिस्टम और solar panels की के डिटेल्स हैं। अब अगर आपने घर में सिस्टम लगा दिया, आप इसकी मेंटेनेंस का हम क्या करें? बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन इसकी मेंटेनेंस में आती है कि बड़े सिस्टम्स हमने लगा दिए, 10 किलोवाट का सिस्टम है या 20 किलोवाट का सिस्टम है अपने घर में अगर हम लगाते हैं या छोटी इंडस्ट्री में लगाते हैं तो उसकी मेंटेनेंस का क्या करें। एक बार अगर प्लेट, एक बार अगर solar panels छत के ऊपर या ग्राउंड में हम लगा देते हैं, रूफ टॉप या ग्राउंड में लगा देते हैं, तो इसकी मेंटेनेंस पीरियोडिक मेंटेनेंस के रूप में इसकी मेंटेनेंस की जा सकती है। यहाँ पे सिर्फ धूल मिट्टी जमा होने की वजह से जो इसकी जनरेशन है वो थोड़ी सी कम हो सकती है, वो भी, वो भी over a period of time. तो हमारा ये दायित्व बनता है कि हम छः महीने में, आठ महीने में एक बार स्प्रिंकल्स के ज़रिए या एक मैनुअल पानी के ज़रिए इस पूरे पैनल्स को साफ करें। बिल्कुल सेफ है, बड़े आराम से आप इसको खुद भी कर सकते हो या किसी के थ्रू करवा भी सकते हो। इससे आपकी जनरेशन इंटैक्ट रहेगी और आपको कभी भी जनरेशन में गैप नज़र नहीं आएगा। अदरवाइज अगर आप इसको दो साल, तीन साल, पाँच साल तक इसकी अगर आप सर्विस नहीं कराते हो या खुद इसकी, इसको मेंटेन नहीं करते हो तो जनरेशन का गैप, गैप आपको नज़र आ जाएगा, आपके बिजली के बिल में भी आपको नज़र आ जाएगा। अब solar panels की एफिशिएंसी क्या है? जैसे मैंने आपको बताया कि polycrystalline है और monocrystalline है। Polycrystalline की एफिशिएंसी monocrystalline solar panels के बनस्पत कम होती है। वो इसलिए कम होती है कि बहुत सारे सिलिकॉन क्रिस्टल्स को मिला के हम polycrystalline बनाते हैं, वहाँ पे अलग-अलग एफिशिएंसीज के क्रिस्टल्स आ जाते हैं, इसलिए उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। वो 16% से लेके 17% के बीच इसकी एफिशिएंसी है। वहीं अगर मैं monocrystalline की बात करूं तो monocrystalline की एफिशिएंसी 19% और 20% के आसपास की एफिशिएंसी। ये पूरी डायग्राम solar panels की, सोलर सिस्टम्स की और उसकी मेंटेनेंस की। मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको सरल भाषा में मैं समझा पाने में समर्थ रहा। कोई भी ऐसा कंफ्यूजन, कोई भी ऐसा डाउट अगर आपको लगता है या मुझसे आप सवाल करना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैं डेफिनेटली पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपके सवालों का जवाब दे पाऊँ। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।